एक छोटे से गाव में एक व्यक्ति रहता था, जिसका नाम महेश था. महेश एक गरीब परिवार से था, लेकिन उसकी आत्मा उत्साह से भरी हुई थी. वह बच्चों को पढ़ाई कराने के लिए एक छोटे से शिक्षा केंद्र चलाता था. उसका सपना था कि वह अपने गाव के बच्चों को शिक्षित बना कर उन्हें उनके सपनों को पूरा करने में मदद करेगा. एक दिन एक गाव के अन्य लोगों की तरह महेश की भी बड़ी समस्या थी. उसका शिक्षा केंद्र बंद हो गया था क्योंकि उसे शिक्षा के लिए आवश्यक सामगरी की कमी थी ये समस्या उसे काफी परेशान कर रही थी लेकिन उसने हार नहीं मानी एक दिन महेश को एक अजीब सा सपना आया उसके सपने में एक पुराने पेड़ के नीचे एक अज्यात व्यक्ति खड़ा था जो उसे बहुत ही महत्वपूर्ण उपदेश दे रहा था जब उसने उठकर देखा तो वह व्यक्ति गायब हो गया था लेकिन उसके मन में एक अद्भुत आभास था महेश ने उस सपने को अपनी मान्यता माना और उसके उपदेशों का पालन करने का निर्णे लिया वह अपने शिक्षा केंद्र को फिर से खोलने के लिए प्रयास रत रहा महेश के सपने में वह अद्रिश शिक्षक था जो उसे सही दिशा में आगे बढ़ाने के लिए मार्ग दर्शन कर रहा था ये उसके लिए एक अद्वितिय अनुभव बना धीरे धीरे महेश के प्रयासों और उसके निरंतर संगर्ष का फल मिला लोगों ने उसकी मदद की और उसके शिक्षा केंद्र को पुना खोलने में मदद की महेश के लिए उस सपने में दिखाई गई अद्रिश शिक्षक ने उसे सच्चे सिखाने का मार्ग प्रदर्शित किया उसने समय के साथ अपने शिक्षा केंद्र को एक सफलता बनाया और गाउं के बच्चों को शिक्षित कर उन्हें सपनों की उच्चाईयों तक पहुँचाया. इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि जब हमारे मन में अच्छे आदर्श होते हैं और हम उन्हें मानते हैं तो जीवन हमें सही राह दिखाने के लिए हमेशा एक गुरु की तरह काम करता है महेश ने इस साक्षातकार के माध्यम से यह सिद्ध किया कि शिक्षा का सच्चा मायना उसके अंतरनिहित समझ और समर्पण में होता है